हेलो जी, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं DINESH MANJHU आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। कैसे हो भी सभी? होप सभी अच्छे होंगे, फिट और फाइन होंगे भाई। जैसे कि बहुत से बच्चों के कमेंट और मैसेज आ रहे थे भाई कि सर एक HTET है जो जो 2024 में होने वाला है, उसकी TGT के जो मैथ होता है, ठीक है ना, उसकी आप क्लास लेकर आइए। बहुत से बच्चों की डिमांड थी, तो उसी के लिए भी आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं TGT मैथ की क्लासेस, ठीक है ना। आपको पता है TGT मैथ के अंदर लगभग 90 क्वेश्चन तो हमारे नॉर्मल आते हैं, ठीक है ना, जो कॉमन रहता है उस कॉमन के अंदर भी 10 क्वेश्चन मैथ के रहते हैं, ठीक है ना। और 90 प्लस में जो 60 क्वेश्चन होते हैं वो कंप्लीट हमारा मैथ आता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग हम करेंगे जो कुछ एक प्रीवियस पेपर है हमारे 2020, 21, 22, 23 के जो रहेंगे हमारे डेली के लगभग 15-20 क्वेश्चन जो भी होंगे, हर एक क्वेश्चन को बेसिक से बढ़िया तरीके से हम पढ़ते हुए चलेंगे भाई, ठीक है। इस बार दो, 2024 में जो HTET होना है, ठीक है ना, उसको हमें क्लियर करना है भाई, ठीक है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं भाई। आज रहेगी हमारी क्लास नंबर 1 होगी HTET की TGT मैथ के लिए। अब की बार TGT पार करना है भाई, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को भाई। जो कोई नया बच्चा है तो एक बार चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज बात करते हैं एग्जाम 2022 जो मैथ का TGT का रहेगा लेवल 2 जिसको हम कहते हैं, जो कि छठी से लेके 8वीं क्लास तक आप सभी को पता ही है, ठीक है। कॉमन वाले को बाद में देखेंगे, जो हमारा मेन 60 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। जैसे जैसे जो प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं वे हमें जरूर पढ़ के जाने होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इन्हीं में से ही लगभग हमारे क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है भाई, इसका आंसर हमें बताना है क्या रहा होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। बस कुछ एक फॉर्मूले हमें पता होने चाहिए इसके लिए भाई, ठीक है। कुछ एक फॉर्मूले हमें पता होने चाहिए इसके लिए क्या-क्या हमारे रहे होंगे। अगर बात करते हैं फॉर्मूलों की, इससे पहले मैं एक फॉर्मूला बता देता हूं आपको, इसमें फॉर्मूला लगेगा कौन सा भी। पहले आपने एक फॉर्मूला पढ़ा हो कभी, वो फॉर्मूला हमारा बनता है ए प्लस में बी प्लस में सी। अगर इस पूरे का हम होल स्क्वायर करते हैं तो भाई साहब ये फॉर्मूला बनता क्या है हमारा, तो आप कहेंगे जी ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर होता है, प्लस में क्या होता है टू ए बी बनता है जी, प्लस में क्या होता है टू बी सी बनता है जी, प्लस में टू सी ए बनता है, ठीक है। इस फॉर्मूले को लिख लेना भी साथ साथ अपने नोट्स बनाते हुए चलना, क्योंकि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो इनके फॉर्मूले भी हमें याद रखने हैं ये, ठीक है। A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या बनता है हमारा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A बनता है। अब देखो इस क्वेश्चन को करते हैं।
ऊपर वाली चीज़ को ऐसे का ऐसा ही रखते हैं, एज इट इज रखते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर प्लस में जेड स्क्वायर माइनस में क्या है चौंसठ बराबर किसके होगा। देखो इस चीज़ को उस साइड लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई करते हैं, देखो माइनस में क्या बनेगा जी, यहाँ पे टू एक्स वाई बनेगा, ठीक है, प्लस में क्या बनेगा टू वाई जेड बनेगा, प्लस में क्या बनेगा टू एक्स जेड बनेगा, यही चीज़ बनेगी हमारी, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस हो जाता है तो ये भी प्लस बन जाएगा और ये भी प्लस बन जाएगा। अब सारी चीज़ों को इस साइड लेके आते हैं तो देखो भाई साहब मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, X square plus Y square plus Z square. इनको इस साइड लेके आएंगे तो प्लस में क्या आएगा टू एक्स वाई प्लस में नहीं माइनस में बनेंगे इन दोनों, माइनस में टू वाई जेड माइनस में टू एक्स जेड और बराबर किसके बनेगा चौंसठ उस जगह का बन जाएगा हमारा प्लस का। अब ये फॉर्मूला हमें देखा है, अभी अभी हमने देखा देखा वो लग रहा होगा आपको कि ये फॉर्मूला अभी हमने पढ़ा था, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है जी यहाँ पे। अब हमने यहाँ पे पढ़ा था कि x plus y plus z का होल स्क्वायर करेंगे तो x square plus y square plus z square तो ठीक है, प्लस में क्या बनेगा टू एक्स वाई बनेगा, ये बात भी ठीक है, माइनस में टू वाई और माइनस में एक्स टू वाई जेड है और माइनस में टू एक्स जेड है, ये दोनों माइनस में आ गए। तो हमें करना क्या है, देखो जी ऐसा एक कौन सा नाम है जो इस दोनों के अंदर आ रहा होगा कॉमन, देख लो बस वो चीज़ हमारी माइनस की रही होगी। दोनों के अंदर क्या कॉमन दिख रहा है आपको, जेड कॉमन दिख रहा है, तो भाई साहब इसका फॉर्मूला लिखोगे ना एक्स प्लस वाई माइनस में जेड कर देना, इस पूरे का होल स्क्वायर बन रहा होगा ये वाला फॉर्मूला, तो बराबर किसके है जी यहाँ पे चौंसठ के बनता है, ठीक है जी। अब देखो दोनों साइड रूट करेंगे तो क्या बनेगा x प्लस वाई माइनस में जेड किसके बराबर होगा जी, ये किसका स्क्वायर बनता है आठ का स्क्वायर बनता है, तो भाई साहब आठ लिख देंगे। अब देखो एक बात और कही उसने, x प्लस वाई किसके बराबर है तीन जेड के बराबर है, तो इसकी वैल्यू भाई साहब मैं क्या रख दूंगा तीन जेड रख देंगे। क्या रखेंगे जी तीन जेड माइनस में जेड इक्वल टू कितना आएगा आठ, तो यहाँ से टू जेड की वैल्यू बनेगी आठ, तो यहाँ से जेड की वैल्यू निकालेंगे दो से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा जी चार, जो कि कौन सा ऑप्शन बनेगा जी ऑप्शन तीसरा इसका सही आंसर है। और इससे आप शॉर्ट ट्रिक कोई भी नहीं लगा सकते, कोई ऐसा सोचते भी इसकी डायरेक्ट ट्रिक होगी हमारी, सिर्फ एक सेकंड में आंसर आ जाए। और देखो साठ क्वेश्चन आएंगे ना तो उसमें मुश्किल क्वेश्चन भी आएंगे, आसान भी आएंगे, सारी चीज़ें रहेंगी। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिनको हम सेकंडों में बता पाएंगे, लेकिन ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, इनको हमें बाई फॉर्मूला करना ही होता है, ठीक है ना। तो यहाँ से इसका आंसर कितना बनेगा जी अपना बच्चों चार इसका सही आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कहता है कि इसकी वैल्यू क्या रही होगी।
सिंप्लीफाई करना है, चार बटे दस प्लस चार बटे हज़ार माइनस चार बटे सौ प्लस में चार बजे चार बटे दस हज़ार। पहले प्लस प्लस वाले इकट्ठे करो, देखो दस चार बटे दस है, इसको हम क्या लिख सकते हैं जी, जीरो पॉइंट चार लिख सकते हैं। चार बटे हज़ार है तो देखो तीन जीरो है तो तीन से पहले पॉइंट आता है तो दो तो लिखने लिखने पड़ेंगे और फिर बाद में कितना आएगा, चार बनेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे चार जीरो है तो हमारे तीन डिजिट होनी चाहिए, तो क्या लिखेंगे जी यहाँ पे जीरो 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 क्या बन जाएगा, फोर। प्लस प्लस वाले इकट्ठे कर रहा हूँ मैं एक बार, ये याद रखना। एक बार जोड़ेंगे इनको तो यहाँ पे आएगा चार, यहाँ पे भी चार आएगा, ठीक है ना। देखो यहाँ पे तो पहले के ऊपर तो ये जीरो बनेगा, ये चार बनेगा, ये आ जाएगा जीरो पॉइंट चार जीरो चार चार। अब इसमें से माइनस करना है अपने को, क्या माइनस करना है, दो के बाद पॉइंट है तो क्या माइनस करना है अपने को, जीरो पॉइंट जीरो चार माइनस करना है। इसको आगे हम जीरो जीरो भी लिख सकते हैं, तो चार में से जीरो गया चार आ जाएगा, फिर चार में से जीरो गया चार आ जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे कितना बच जाएगा, नौ में से दस में से चार गया कितना बच जाएगा, छः बच जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कितना बचेगा, तो zero point three six double four इसका सही आंसर होगा, जो कि कौन सा ऑप्शन बनेगा जी हमारा, ऑप्शन ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, चौथा सही आंसर हो जाएगा। वैसे डायरेक्ट इसका एलसीएम लेके भी आप कर सकते हो, इसका एलसीएम क्या होगा, जो सबसे बड़ा नंबर है वो इसका एलसीएम रहा होगा, ठीक है, उससे भी कर सकते हो, बात एक ही है। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 93 इसका बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। अब आपने पढ़ा होगा, जैसे मान लेते हैं मैं कोई एक नंबर लिखता हूँ चार सही एक बटा दो, अब इसको सोल्व कैसे किया जाता है, तो आप क्या कहते हो जी, चार दूनी आठ, आठ और एक नौ, नौ बटा क्या लिख देते हैं, दो लिख देते हैं, नाइन बाई टू लिखते हैं, सीधी सी बात है, इसी तरीके से लिखा जाता है ना। अब ये आगे इसके निन्यानवे और मल्टीप्लाई में आ जाता है, तो इस मल्टीप्लाई बाय 99 को एक बारी अलग लिखो भाई, पहले इतने को सोल्व करते हैं, इसका आंसर हमारा क्या बनना चाहिए, ठीक है ना। तो क्या करेंगे समझिए, ट्रिपल नाइन की किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 99 से मल्टीप्लाई करेंगे पहली बात तो लिखेंगे क्या, देखो समझिए, ट्रिपल नाइन की मल्टीप्लाई बाई किससे करेंगे, डबल नाइन से, प्लस में क्या कर देंगे, 98 कर देंगे, ठीक है ना। और डिवाइड बाई, देखो ऊपर वाली चीज जोड़ी जाती है, नीचे कितना है 99 और मल्टीप्लाई बाई लास्ट में भी कितना है 99, ये तो हमारे कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है ना। अब देखो इनकी मल्टीप्लाई करनी है इससे, तो कैसे करेंगे, देखो पूरी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं होती है। क्या करेंगे देखो, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, नौ सौ निन्यानवे को बदल लो या निन्यानवे को बदल लो, एक ही बात है। नौ सौ निन्यानवे को बदलेंगे तो हम भाई साहब इसको क्या लिख सकते हैं, हज़ार माइनस का एक, मतलब निन्यानवे की पहले हज़ार से गुणा करेंगे तो कितना बनेगा जी, निन्यानवे हज़ार आ जाएगा। माइनस में कितना बनेगा, निन्यानवे की एक से गुणा करेंगे तो निन्यानवे हो जाएगा, प्लस में कितना आ जाएगा, अठानवे आ जाएगा। अब बताइए निन्यानवे हज़ार आ जाएगा।
इन दोनों को सोल्व करेंगे तो माइनस का एक बनेगा। अब निन्यानवे हज़ार में से एक घटाओगे तो कौन सा ऑप्शन बनेगा हमारा आंसर? ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, एक घटाएं तो लास्ट में तो नौ आएगा, ये आठ सौ निन्यानवे है तो अट्ठानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसका सही आंसर होगा। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। तो पूरी गुणा करने की जरूरत हमें नहीं होती, याद रखना भाई। चलिए जी अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। लो जी एक और आता है, ये भी फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए, अगर हमें फॉर्मूला पता है तो इसका आंसर हम निकाल सकते हैं। भाई पहली बात तो बता देता हूँ कि वो फॉर्मूला होता क्या है, ठीक है। देखो फॉर्मूला एक आता है हमारा ए क्यूब, दोनों बता देता हूँ क्या क्या होते हैं, माइनस का बी क्यूब, इसका फॉर्मूला होता है जी ए माइनस में बी, फिर अंदर ब्रैकेट में होगा ए स्क्वायर प्लस में ए बी प्लस में बी स्क्वायर, ये चीज़ होती है। अगर मान लो यहाँ पे प्लस का आ जाए तो क्या करेंगे, A cube plus B cube भाई साहब किसके बराबर होता है, तो माइनस है तो क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा। अंदर क्या बनेगा, ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस में बी स्क्वायर होगा, ठीक है जी, यहाँ तक। अब देखो इसको सोल्व करते हैं तो इसमें से एक फॉर्मूला आपको बनता हुआ दिख रहा होगा। क्या फॉर्मूला बनता हुआ दिख रहा होगा, ये है ए क्यूब माइनस का बी क्यूब। तो क्या होता है ए क्यूब माइनस का बी क्यूब, पहले की बात तो क्या लिखेंगे, ए माइनस का बी, तो दो पॉइंट पिचहत्तर में से दो पॉइंट पच्चीस घटाएंगे तो आप कहोगे जी कितना आएगा, जीरो पॉइंट पचास लिख लो या जीरो पॉइंट पाँच लिख लो, बात एक ही है। ब्रैकेट में क्या आएगा फिर अंदर ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब क्या लिखेंगे, दो पॉइंट सात पाँच का होल स्क्वायर, ठीक है ना, यही लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर। प्लस में क्या बनेगा ए बी, मतलब दोनों की मल्टीप्लाई होगी, दो पॉइंट सात पाँच मल्टीप्लाई में दो पॉइंट दो पाँच, यही बनेगा। प्लस में बी स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब किसका स्क्वायर बनेगा, दो पॉइंट दो पाँच का होल स्क्वायर, ये ब्रैकेट बंद है। नीचे सेम टू सेम सारी चीज जितने ये लिखी हुई है देख सकते हो, ये की ये रही सेम, सेम टू सेम यहाँ पे आएगी, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर कितना बनेगा इसका जीरो पॉइंट पाँच। मतलब सिंपल इनको माइनस करना है ऊपर वालों को, अगर घटा देंगे तो क्या आंसर बन जाएगा हमारा माइनस। अगर मान लो यहाँ पे ए क्यूब, यहाँ पे बीच में प्लस का निशान है ना, अगर मान लो यहाँ पे कभी प्लस का साइन आ भी जाता है, यहाँ प्लस का साइन आएगा तो फिर भाई साहब यहाँ पे किस चीज़ का आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे प्लस होता और यहाँ पे माइनस होता, उल्टे होते, तो हम क्या कर देते, इनको जोड़ देते, फिर आंसर कितना बनता हमारा, दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच इसका सही आंसर हो जाता भाई, ठीक है ना। तो अब माइनस है तो मैंने क्या कर दिया, दोनों को माइनस ही किया है, घटाया गया है, ठीक है। तो आंसर कितना बनेगा जी हमारा, जीरो पॉइंट पाँच आएगा। क्वेश्चन नंबर 95।
ये क्वेश्चन है, ठीक है, लिखा देता हूँ यहीं पे कि ये चार फ्रैक्शन है, हमें ये दी गई हैं चार फ्रैक्शन, हमें इनको आरोही क्रम मतलब असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। मतलब सबसे पहले सबसे छोटा लिखा जाएगा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर उससे बड़ा। अब ये ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनको हम सिर्फ एक सेकंड के बीच का आंसर बता सकते हैं भाई, ठीक है ना। कितने सेकंड में? एक सेकंड में ही इसका उत्तर बता सकते हैं भाई। क्या करना होता है देखो, समझिए हमें क्या करना है। देखो यहाँ पे अंतर देखो कितने का है, एक का, यहाँ पे भी एक का, यहाँ पे भी एक का और यहाँ पे भी एक का। अगर ये डिफरेंस हमारा सेम होता है, ठीक है, देख सकते हो चार पाँच है, छः सात है, पाँच छः है, सात आठ है, एक एक का डिफरेंस है ना सभी के अंदर भाई। अगर डिफरेंस सेम रहा हो तो हमें क्या करना होता है, जो ऊपर सबसे बड़ा नंबर लिखा गया है वो सबसे बड़ा होगा, जो सबसे छोटा लिखा गया है वो सबसे छोटा होगा, सिंपल सी बात है। तो ऊपर सबसे बड़ा देखो कौन सा लिखा हुआ है, सात बटे आठ, तो ये सबसे लास्ट में लिखा जाएगा जी सात बटे आठ, क्योंकि ये सबसे बड़ा रहेगा। सबसे छोटा कौन सा बनेगा इसके अंदर है चार बटे पाँच, तो सबसे पहले चार बटे पाँच आएगा। अब चार बटे देखो चार है, चार के बाद इनमें से बड़ा कौन सा आएगा, फिर पाँच आएगा, तो क्या लिखेंगे पाँच बटे में छः। पाँच के बाद कौन सा आएगा, छः आएगा, तो क्या लिखेंगे इसको छः बटे में सात, और फिर छः के बाद कौन सा आएगा सात बटे आठ। तो ये इसका असेंडिंग ऑर्डर है, आरोही क्रम मतलब बढ़ते हुए क्रम हम कहते हैं। अगर हमें अवरोही क्रम कह दे, डिसेंडिंग ऑर्डर कह दे, तो फिर हम इसका उल्टा कर देते, मतलब सबसे पहले सबसे बड़ा लिखते, फिर छोटा, फिर छोटा और लास्ट में सबसे छोटा लिखा जाता भाई, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो देख सकते हो कौन सा ऑप्शन बनेगा जी इसका, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा। चार बटे पाँच, पाँच बटा छः, छः बटे सात और सात बटे आठ आ जाएगा। चलिए जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, 96 नंबर जो क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर किसी बच्चे ने बेसिक से अच्छी चीज़ें ट्रायंगल को बेसिक से पढ़ा हुआ हो तो आप इसका आंसर कर सकते हैं, अन्यथा देखो दिक्कत होगी भाई। क्वेश्चन समझिए क्या है, देखो एक आयत का विकर्ण मतलब डायगोनल दिया है किसका, एक रेक्टेंगल का, कितना सेंटीमीटर है आठ, और उसकी एक भुजा और विकर्ण के बीच का जो एंगल है वो तीस डिग्री है, तो इस आयत का क्षेत्रफल क्या होगा ये हमें बताना है। देखो फिगर कैसे बनेगी, पहले इस चीज को समझिए। फिगर क्या बनेगी हमारी, उसने क्या कहा कि एक रेक्टेंगल दिया गया है जी हमें, ठीक है, एक आयत दिया गया है, ये एक आयत है। फिर उसने क्या कहा कि इस आयत का एक डायगोनल है, मान लेते हैं विकर्ण है, विकर्ण होता है एक कोने से लेके दूसरे कोने तक की दूरी, ये होती है, ठीक है। और ये हमें कितना दिया गया है जी, आठ दिया गया है, कितना सेंटीमीटर है आठ। हमें ये पता है कि ये एंगल कितने का बनता है, नब्बे डिग्री का बनता है। उसने क्या कहा कि जो डायगोनल विकर्ण है और जो भुजा है इनके बीच का जो एंगल बन रहा होगा वो कितने का बन रहा होगा, तीस का।
अब आपको पता है कि एक ट्रायंगल के अंदर, एक त्रिभुज के अंदर कुल जोड़ कितना होना चाहिए? 180 डिग्री होना चाहिए। अगर 180 होना चाहिए तो ये 90 है और ये 30 है, कितना हो गया? 120, तो कितना बच जाएगा जी हमारा? 60 डिग्री। ठीक है, अब इसको सोल्व करने के लिए हमें एक ट्रायंगल की चीजें और सीखनी पड़ेंगी। क्या सीखना है? देखो दो ही ट्रायंगल बनते हैं, देखो क्या क्या राइट एंगल ट्रायंगल में क्या कंडीशन हो सकती है। ये 90 डिग्री है, मान लेता हूं मैं ये 30 डिग्री है, तो ये एंगल कितना रहा होगा? 60 डिग्री। या फिर ये 60 होगा तो ये 30 बात एक ही है, कोई दिक्कत नहीं होती। या फिर एक और कंडीशन क्या बन सकती है, हमें क्या देख सकता है वो, ये 90 तो है ही है, मान लेते हैं ये 45 डिग्री दे दिया, अगर ये 45 दे दिया तो ये भी कितना लेके चलना पड़ेगा हमें? 45 से। देखो ट्रायंगल में हमें छोटी सी बात क्या याद रखनी है, राइट एंगल ट्रायंगल हो तो जो भी 30 डिग्री होता है, 30 डिग्री की जो सामने वाली साइड होगी इसको हम हमेशा एक मान के चलते हैं। 30 के सामने क्या मान के चलते हैं? एक। जो 60 डिग्री के सामने होगी इसको हमेशा क्या मान के चलेंगे? रूट तीन मान के चलेंगे। और जो 90 डिग्री के सामने होगी उसे हम हमेशा क्या मान के चलेंगे? तो 30 के सामने एक, 60 के सामने रूट तीन, 90 के सामने क्या मानेंगे? दो मानते हुए चलेंगे। इसी तरीके से अगर ये एंगल बराबर आ जाते हैं तो आपने पढ़ा भी होगा कि अगर किसी ट्रायंगल के दो एंगल बराबर हैं तो उसकी सामने वाली साइड्स भी बराबर होती हैं। मतलब इसके सामने 45 के सामने एक है तो इस 45 के सामने भी क्या रहा होगा? एक। अगर ये एक है, ये एक है, पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो आंसर कितना आ जाएगा? तो अगर ये कंडीशन हमें याद होती तो सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 सेकंड का सारा क्वेश्चन था ये। ठीक है, अब देखो ये 30 है, ये 60 है, ये 90 है। 90 के सामने जो साइड होगी इसको हमेशा क्या मान के चलते हैं? दो मान के चलते हैं। 30 के सामने जो साइड है इसको हम क्या मान के चलते हैं? एक। और 60 के सामने जो साइड है इसको हम क्या मान के चलते हैं? रूट तीन, यही मान के चलते हैं। अब तीनों में से एक वैल्यू हमें दी गई है, कौन सी दी गई है? देखो दो बराबर किसके दिया गया है? 8 के। अगर भाई साहब दो बराबर आठ के है तो कहोगे एक बराबर किसके आ जाएगा? चार के। अब एक बराबर क्या है? इसकी चौड़ाई है, इसकी चौड़ाई कितनी आ जाएगी हमारी? चार आ जाएगी। अब लंबाई की बात करते हैं तो रूट तीन की वैल्यू एक बराबर चार के है तो रूट तीन बराबर किसके होगा? इन दोनों की मल्टीप्लाई हो जाती है, कितना आ जाएगा? चार रूट तीन। मतलब जो लंबाई रही होगी वो कितनी रही होगी? चार रूट तीन। मतलब एक आयत है, रेक्टेंगल है, जिसकी लंबाई कितनी है? चार रूट तीन और चौड़ाई कितनी है? चार रही होगी। हमें क्या बताना है जी? इसका एरिया बताना है, क्षेत्रफल बताना है, क्या रहा होगा। एरिया का फॉर्मूला क्या होता है रेक्टेंगल में? लंबाई गुणा में चौड़ाई, लेंथ गुणा में ब्रेड्थ होता है। अब बात करते हैं लेंथ की। लेंथ कितनी है इसकी? चार रूट तीन।
गुणा में ब्रेड्थ कितनी है, चार है, बस गुणा कर देंगे, चार की चार से गुणा करेंगे तो सोलह, आंसर कितना बनेगा एरिया इसका, सोलह रूट तीन, तो सोलह रूट तीन इसका बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा। अब ऑप्शन चेक करते हैं तो सोलह रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, क्योंकि एरिया हमेशा स्क्वायर में बनता है, तो कौन सा आंसर बनेगा जी हमारा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। वो ये अगर हमें ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज के बारे में पता है ना, तो हम इनको चंद सेकंडों में इनके आंसर बता सकते हैं, नहीं तो भाई देखो ऐसे क्वेश्चन हमें बहुत मुश्किल वहाँ पे लगने वाले हैं भाई। तो कंसेप्ट हमारे बेसिक से सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, इस बात को याद रखना। चलिए जी क्वेश्चन नंबर अगले पे चलते हैं 97 पर। बताइए, यदि किसी आयत की लंबाई, मतलब एक रेक्टेंगल दिया गया है, उसकी जो लेंथ है और उसका जो पेरीमीटर परिमाप है उसका अनुपात कितना दिया गया है, पाँच अनुपात सोलह, तो उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या रहा होगा, लेंथ और ब्रेड्थ का रेशो क्या रहा होगा। बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपको फॉर्मूले याद हैं तो आराम से आप कर सकते हैं अभी, ठीक है ना। फॉर्मूले हमें आराम से करने पड़ेंगे इनके याद। अब देखो उसने क्या कहा है, लेंथ है, लंबाई है, डिवाइडेड बाई। अब पेरीमीटर की बात करते हैं, परिमाप की बात करते हैं, तो एक इसका रेक्टेंगल का, आयत का पेरीमीटर परिमाप क्या होता है, तो आप कहोगे जी ये होता है दो गुणा में एल प्लस बी, और किसके बराबर दिया गया है अनुपात, ये पाँच बटे में सोलह दिया गया है। अगर दो के पहाड़े में काटेंगे तो किस पे कट जाएगा, आठ पे, तो इसका मतलब L divided by L plus में बी किसके बराबर आ जाएगा हमारा, पाँच डिवाइडेड बाई आठ हो जाएगा। हमें क्या बताना है, लेंथ और ब्रेड्थ का रेशो क्या रहा होगा। अब एक चीज बताइए, लेंथ कितनी है हमारी, पाँच है, तो क्या लिख देंगे, पाँच आ जाएगा। अब लेंथ और ब्रेड्थ दोनों का जोड़ कितना है हमारा, आठ है, तो आठ में से पाँच गया तो चौड़ाई कितनी आ जाएगी, तीन बन जाएगी। तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना रहा होगा, पाँच तीन रहा होगा। तो कौन सा ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन चौथा इसका बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा भाई, ठीक है ना, ये इसका सही आंसर है। चलो भाई अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 98 क्या कहता है, हमें बताना है कि इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, बस बेसिक हमें पता होना चाहिए कि ये चीज़ें होती क्या हैं। जो इनके ऊपर बार लगाया है, ये बार क्या होता है हमारा, बार का मतलब होता है कि वही संख्या रिपीट होती है बार बार, ठीक है ना, वही संख्या बार बार रिपीट होती है। इसका मतलब पहले वाला तो है 0.9 है, तो 0.90 लिख लो या 9 लिख लो, बात एक ही है। अब 0.9 बार है तो इसका मतलब 9 बार बार चलता रहेगा, तो 0.99 भी लिख सकते हो इसको, बात एक ही है, ठीक है। इसको क्या लिखेंगे, 0.0 सिर्फ 9 के ऊपर बार है ना, तो 9 ही बार बार चलेगा, तो मतलब 0.099 ये चलता रहेगा। अगर तीन डिजिट तक लिखते हैं तो ये लिख सकते हैं आप।
अगर इसको लिखा जाएगा चौथे वाले को तो जीरो पॉइंट देखो जीरो नौ के ऊपर बार है तो जीरो नौ आएगा, फिर जीरो नौ आएगा और फिर जीरो नौ आएगा, ये चलता रहेगा। अब देख सकते हैं सबसे बड़ा कौन सा है, जीरो पॉइंट नौ सौ है, जीरो पॉइंट नौ सौ निन्यानवे है, जीरो पॉइंट जीरो निन्यानवे है या जीरो पॉइंट जीरो नौ सौ नौ है। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है इसमें, जीरो पॉइंट ट्रिपल नाइन, मतलब जीरो पॉइंट नौ बार इसका सही आंसर होगा, जो कि कौन सा ऑप्शन है जी हमारा, ऑप्शन दूसरा। तो ऑप्शन दूसरा इसका हमारा बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा भाई। चलिए जी क्वेश्चन नंबर अगले पे चलते हैं। ये क्वेश्चन तो आपने देखो बहुत बार देखा होगा भाई, ठीक है ना। अब मैंने कहा था कि सारे क्वेश्चन आपको मुश्किल नहीं मिलेंगे भाई, साठ के साठ जो हमारे TGT में पूछे जाते हैं मुश्किल नहीं होंगे साठ के साठ, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है देखो, अब पिछले दो दो चार जो हम क्वेश्चन कर रहे हैं हमारे बेसिक क्लियर हैं तो तीस सेकंड से लास्ट से लास्ट होता है भाई, ठीक है। तीस सेकंड तो लास्ट से लास्ट है कि हम देखकर उसका आंसर भी बता सकते हैं और घोड़ा भी लगा सकते हैं तीस सेकंड के अंदर, ठीक है। तो क्या करेंगे देखो, अगर रूट बीस प्लस रूट बीस प्लस रूट बीस और कहाँ तक आ जाता है, इन्फिनिटी अनंत तक आ जाता है। तो हमें क्या करना होता है, इस बीस को तोड़ना होता है जी। किसको तोड़ना होता है, जो भी नंबर लिखा गया उसको। कैसे तोड़ना होता है, हमेशा दो लगातार नंबरों में तोड़ना होता है। जैसे बीस दो गुणा में दस भी होता है बीस, क्या दो और दस लगातार नंबर हैं क्या? आप कहेंगे नहीं है। लगातार नंबर कौन कौन से हैं, तो आप कहोगे जी चार और पाँच है भाई, चार गुणा में पाँच, चार है और पाँच है। अगर हमारा साइन बीच में प्लस है तो तो आंसर होगा बड़े वाला, अगर बीच में निशान माइनस का है तो आंसर कौन सा होगा, छोटे वाला। ये बात याद रखना। अब देखो नीचे बीच में निशान किस चीज का है, प्लस का है, तो आंसर कितना बन जाएगा जी इसका, पांच हो जाएगा। अगर यहाँ पे प्लस की जगह माइनस हो जाता तो फिर हम कौन सा आंसर लगा के आते जी इसका, छोटे वाला चार, फिर इसका ऑप्शन बी बनता भी आंसर, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर बन जाएगा जी। चलिए क्वेश्चन नंबर सौ पे चलते हैं। बताइए, वो कहता है कि यदि x प्लस वाई किसके बराबर है, a प्लस बी के बराबर है, ठीक है, x और y है वो a और b के जोड़ के बराबर है। और फिर क्या कहता है कि ax माइनस बी वाई किसके बराबर है, a square minus B square के बराबर है, ठीक है, ठीक है जी। हमें क्या बताना है यहां से, हमें बताना है कि x और y का मान क्या रहा होगा। और कोई भी वैल्यू पुट करके देख लो, ठीक है। माइनस वाला तो हो नहीं सकता क्योंकि x की जगह मैं माइनस ए रखूंगा और y की जगह क्या रखेंगे, प्लस का b रखेंगे, तो ये दोनों तो बराबर होंगे नहीं, तो माइनस वाला तो ऑप्शन दोनों ही हटा लो जी, ये भी हटा लो। ये माइनस माइनस वाला भी नहीं हो सकता क्योंकि माइनस और माइनस तो क्या रहेगा, माइनस कॉमन लोगे तो a प्लस बी बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। तो ऑप्शन पहला इसका सही आंसर है।
वैल्यू पुट करके देखनी है सिर्फ और कुछ भी नहीं है। यहाँ पे रख के देख सकते हो, x की जगह a रखोगे, y की जगह b रखेंगे तो a plus B किसके बराबर होता है, a plus B के बराबर होता है। यहाँ पे भी रख के देखेंगे, x की जगह a रखोगे तो a का स्क्वायर माइनस में y की जगह b रखेंगे तो b square, तो a square minus B square बनेगा, वही यहाँ पे है a square minus का b square. तो कौन सा ऑप्शन सही आंसर बनेगा जी इसका? ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा जी। चलो जी अगला क्वेश्चन आता है एक, जिसमें हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी गई है, द्विघात समीकरण दिया गया है जिसके दो समान मूल हैं, मतलब इसके रूट्स क्या दिए गए हैं, बराबर दिए गए हैं। अब एक बात याद रखना, जब भी हमें समान मूल दिए गए हों, ठीक है ना, एक नाम आता है डिस्क्रिमिनेंट। क्या आता है डिस्क्रिमिनेंट? आपने कभी सुना हो, जो डी होता है, ठीक है ना, वो हमेशा किसके बराबर होता है फिर जीरो। अब डिस्क्रिमिनेंट होता क्या है हमारा, ये होता है जी बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी। ये किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। कब होगा? जब एक द्विघात समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें दी गई होगी और उसके रूट बराबर दिए गए होंगे। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन किस फॉर्म में लिखी जाती है तो आपको पता होना चाहिए, ये होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी is equal to zero होता है, ठीक है ना। क्या बनता है, A x square plus B x plus में सी is equal to zero होता है। अब बस इसमें वैल्यू रखनी है जी, बताओ इसके अंदर वैल्यू रखते हैं बी स्क्वायर। बी कौन सा होता है जो एक्स के साथ में लिखा गया होगा, एक्स के साथ में के लिखा हुआ है तो क्या लिखेंगे, के स्क्वायर हो जाएगा। माइनस में चार का चार ए, ए कौन सा होता है जो एक्स स्क्वायर के साथ में लिखा हुआ होगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है हमारा, दो है तो दो लिख देंगे। गुणा में सी, सी कौन सा होगा जो हमारा कांस्टेंट होता है जो लास्ट में दिया गया होता है, तीन है तो तीन, बराबर किसके होगा, जीरो के। तो यहाँ से के स्क्वायर माइनस का चौबीस है तो उस साइड जाके क्या बन जाएगा, ये प्लस का चौबीस हो जाएगा। अब स्क्वायर है तो सीधी सी बात है, यहाँ से के की कितनी वैल्यू रही होंगी, दो रही होंगी। जैसे मान लो मैं कहता हूँ कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, चार है, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से दो आएंगी, प्लस माइनस का दो आएगा। चार किसका स्क्वायर होता है, दो का, और प्लस माइनस दोनों, क्योंकि माइनस का स्क्वायर करोगे तो भी प्लस का चार बनता है और दो का स्क्वायर करोगे तो भी क्या बनता है, चार ही बनता है फिर, ठीक है ना। तो अब देखो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बराबर में लिखेंगे तो प्लस माइनस रूट चौबीस आ जाएगी। अब रूट चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं भाई साहब, रूट चौबीस को मैं लिख सकता हूँ चार गुणा में छः। क्यों लिखा, ताकि जो चार है, चार बाहर किसी ना किसी का स्क्वायर बन के निकलेगा। चार किसका स्क्वायर बनता है, तो आप कहेंगे जी दो का बनता है, तो कितना लिखेंगे जी इसको, प्लस माइनस दो रूट छः। तो आंसर आएगा plus minus two root six. तो कौन सा ऑप्शन इसका सही आंसर होगा जी, ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो याद रखना, जब भी द्विघात समीकरण दिया गया हो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें दी गई हो और उसके रूट्स हैं वो बराबर दिए गए हो, इक्वल दिए गए हो, तो जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वो जीरो के बराबर होता है, या फिर आप क्या कह सकते हो B square minus four A C किसके बराबर होता है जी, जीरो के बराबर बनता है। चलो जी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्यारह क्वेश्चन अभी तक हम कर चुके हैं, बारहवां क्वेश्चन हमारा क्या है।
बताइए। क्वेश्चन है, यदि ए बी सी का औसत, ए बी और सी का जो औसत है, एवरेज है, वो एम दिया गया है और A B plus B C plus C equal to zero है, तो A square plus B square plus C square का औसत क्या रहा होगा। इसका फॉर्मूला भी मैंने अभी लिखवाया था, आपको याद हो तो। A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, आपको अभी बताया था मैंने। A square plus B square plus C square equal to two plus two A B plus two B C plus two C A होता है, याद है तो, ठीक है ना। अब देखो औसत क्या होता है, एवरेज होता क्या है, एम दिया गया है। औसत होता क्या है, ऊपर तो लिखते हैं हम जोड़, जोड़ लिखेंगे तो क्या बनेगा, ए प्लस बी प्लस में सी, डिवाइड में नीचे क्या लिखा जाता है, टोटल नंबर कितने हैं, तो नंबर कितने हैं, तीन हैं, तो नीचे कितना लिखेंगे जी, तीन ही आएगा। उस साइड जाके तीन से गुणा करोगे तो थ्री एम आ जाएगा। थ्री एम किसके बराबर आएगा जी, ए प्लस में बी प्लस में सी आ जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं जी, यहां से दोनों साइड स्क्वायर कर देते हैं हम, यहां भी स्क्वायर, यहां भी स्क्वायर। बताओ यहां पे कितना बनेगा, नौ एम स्क्वायर बराबर में, अब ये वो फॉर्मूला लगा दो, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या बनता है जी, A square plus B square plus C square, plus में टू कॉमन ले सकते हो आप, A B plus B C plus C A होता है। अब यहां से देखेंगे तो एक चीज और दी गई है हमें, क्या, A B plus B C plus C A बराबर किसकी है, जीरो के, मतलब इतने की वैल्यू जीरो है तो दो की मल्टीप्लाई जीरो से करेंगे तो ये तो क्या बन जाएगा, जीरो। तो यहां से A square plus B square plus C square, मतलब इन तीनों का जोड़ कितना आ गया हमारा, नौ एम स्क्वायर। कई बच्चे क्या करते हैं कि यही आंसर लगा जाते हैं इसका नौ एम स्क्वायर, नहीं, ये तो इन तीनों का जोड़ आया है, हमें इनका औसत बताना है। औसत क्या होता है, डिवाइड बाय क्या करेंगे, नंबर, कितने नंबर हैं ये, तीन है तो तीन से डिवाइड, यहाँ भी तीन है तो तीन से डिवाइड, तीन से डिवाइड करेंगे तो भाई साहब इसका आंसर क्या बनेगा, थ्री एम स्क्वायर। ठीक है भाई, तो कौन सा ऑप्शन आंसर बनेगा जी इसका, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा भाई। चलो जी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बताइए, ये एक हमें श्रृंखला दी गई, माइनस का पाँच है, फिर माइनस का आठ है, माइनस का ग्यारह है, ये चल रहा है, माइनस के दो सौ तीस तक है। हमें बताना है इसका जोड़ क्या रहा होगा। वैसे चेक करोगे तो इनको जोड़ोगे तो माइनस में ही आंसर आएगा भाई, माइनस में आएगा तो ऑप्शन ही एक बनता है हमारा, ठीक है ना, और तो हम कोई लगा भी नहीं सकते। लेकिन निकालेंगे कैसे, अब यहाँ पे अंतर देखोगे तो पाँच और तीन आठ है, आठ और तीन ग्यारह है, मतलब डिफरेंस क्या चल रहा है इनका, सेम। अगर डिफरेंस सेम है तो हमारी एक एपी सीरीज होती है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, समांतर श्रेणी जिसको आप कहते हैं, उसमें क्या होता है कि जो अंतर है, डिफरेंस है, वो हमेशा क्या चलता है, सेम चलता है, एक जैसा चलता है।
ठीक है ना। तो उसमें देखो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, पहली बात तो एस एन आपने सुना हो, एस एन होता है एन बाई टू, दो फॉर्मूले बनते हैं, एक तो बनता है ए प्लस में एल, फर्स्ट टर्म प्लस में लास्ट टर्म, हमें फर्स्ट टर्म भी दी गई है लास्ट टर्म भी दी गई है, तो हमें यही इसका यूज करना है। लेकिन हमें देखो एन की वैल्यू निकालनी है, एन की वैल्यू देखो आपने एक फॉर्मूला और पढ़ा हो इसका ए एन का, ए एन का फॉर्मूला होता है एक, ए एन बराबर होता है ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी। ए एन का मतलब होता है लास्ट टर्म जो भी हमारी होगी, ठीक है। जैसे देखो एन की वैल्यू निकालते हैं आप, पहले टर्म भी है हमारी, आखिरी टर्म भी अपने पास है, ठीक है ना। अब बताओ एन की वैल्यू निकालनी है तो ए एन मतलब लास्ट टर्म कितनी है, माइनस का दो सौ तीस। ए का मतलब होता है पहली टर्म कितना है, माइनस का पाँच प्लस में एन माइनस का वन, और डिफरेंस कितना लेके चलेंगे, डिफरेंस हमेशा दूसरे में से पहली घटानी होती है। घटाएंगे कैसे, देखो माइनस का आठ है, इसमें से माइनस करना होता है पहली टर्म मतलब माइनस का पाँच, ये क्या बनेगा माइनस का आठ माइनस माइनस प्लस होगा, प्लस का पाँच बनेगा, तो ये कितना बन जाएगा जी माइनस का तीन, तो डिफरेंस रहा होगा यहाँ पे माइनस का तीन आएगा। माइनस का पाँच है, इस साइड आके प्लस का बनेगा तो इसमें से घटेगा ही, कितना बनेगा माइनस का दो सौ पच्चीस बराबर है माइनस तीन की एक्स से गुणा करेंगे तो माइनस का तीन एन, माइनस और माइनस की गुणा प्लस में क्या आ जाएगा तीन आ जाएगा, ठीक है। इस साइड आके माइनस का ही बनेगा ये, या फिर दो सौ पच्चीस को उस साइड ले जाओ, तीन एन को इस साइड लो प्लस का हो जाएगा, तीन एन प्लस का आ जाएगा, दो सौ पच्चीस जुड़ जाएगा तो कितना बन जाएगा जी दो सौ अट्ठाईस। तो एन की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तीन से डिवाइड करना कितना बन जाएगा जी छिहत्तर बनेगा, सेवेंटी एट बनेगा, ठीक है। तो एन की वैल्यू यहाँ पे रखो, कितना आएगा छिहत्तर डिवाइडेड बाई दो। पहली टर्म और आखिरी टर्म को जोड़ना है, पहली टर्म कितनी है जी हमारी माइनस का पाँच, प्लस में जोड़ेंगे तो माइनस का ही ये आएगा, तो माइनस में दो सौ तीस आ जाएगा जी। दो से काटेंगे किस पे कट जाएगा जी अड़तीस पे कट जाएगा, तो कितना आएगा अड़तीस गुणा में माइनस का दो सौ पैंतीस आ जाएगा। और वो यह गुणा करोगे दोनों की तो कौन सा आंसर बनेगा जी माइनस में, वैसे ऑप्शन एक ही था, पूरा सोल्व करने की जरूरत नहीं थी, क्वेश्चन हमारा सिर्फ एक सेकंड का ही था, ऑप्शन से करते तो, अगर ऑप्शन से नहीं करना है ये सारे तरीका मैंने आपको बता दिया। एस एन कैसे निकाला जाता है, N by two A plus में एल, या फिर एक और एस एन का फॉर्मूला हमारा क्या बनता है, ये होता है एन बाई टू ब्रैकेट में टू ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी होता है। इससे भी करते हैं आप, ठीक है, लेकिन एन तो यहाँ पे भी निकालना पड़ेगा, बात तो वही है हमारी, ठीक है जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। समद्विबाहु होता है हमारा आइसोसेलेस।
समबाहु होता है हमारा इक्विलेटरल। पहली बात तो इन चारों ट्रायंगल के बारे में पता होना चाहिए। समकोण होता है हमारा राइट एंगल ट्रायंगल और अधिक कोण हमारा कौन सा होता है? ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल। पहली बात तो चारों ट्रायंगल होते कौन कौन से हैं? आइसोसेलेस हमारा वो ट्रायंगल होता है जिसकी दो साइड बराबर हो। कौन सा होता है? जिसकी दो साइड बराबर रही हो। दूसरा इक्विलेटरल कौन सा होता है? समबाहु मतलब जिसकी सारी साइड बराबर रही हो, ठीक है ना। समकोण कौन सा होता है? राइट एंगल ट्रायंगल, जिसका एक एंगल कितने डिग्री का बनेगा जी? 90 डिग्री का होगा, बचे हुए दोनों 90 से छोटे होंगे। और अधिक कोण त्रिभुज ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल कौन सा बनता है हमारा? अधिक कोण का मतलब होता है जिसमें एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा होगा और बचे हुए दोनों 90 से क्या होंगे? छोटे होंगे। याद रखना, तीनों 90 से बड़े मत कर देना, तीनों 90 से बड़े करोगे तो कम से कम 270 बनेगा और एक ट्रायंगल में जोड़ होता है वो टोटल 180 का ही होता है, ठीक है। तो ये होते हैं चारों ट्रायंगल। अब उसने देखो, किसी त्रिभुज की भुजाओं की लंबाई पी क्यू आर है, यदि P square plus Q square plus R square किसके बराबर है? P Q plus Q R plus में पी आर बनता है, ठीक है। तो हमें बताना था कि इनमें से कौन सा त्रिभुज है। जैसे देखो मैं तीनों एक बार साइड बराबर मान के चलता हूँ, पी की वैल्यू एक है, क्यू की वैल्यू एक है, आर की वैल्यू एक है। अगर हम तीनों को बराबर रखते हैं तो क्या ये चीज़ सही बैठेगी क्या? देखो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक, प्लस में एक का स्क्वायर एक, प्लस में एक का स्क्वायर एक, बराबर किसके होगा हमारे? पी क्यू। पी और क्यू की मल्टीप्लाई करेंगे तो एक, प्लस में क्यू आर मल्टीप्लाई करेंगे एक और एक की गुणा एक, और फिर है पी आर, पी और आर की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी एक, यहाँ भी तीन आएगा, यहाँ भी तीन आएगा। मतलब हमने तीनों साइड क्या मानी, बराबर मानी, तो ये बात सही बैठती है। और तीनों साइड बराबर होती हैं तो हमारा कौन सा ट्रायंगल बनता है इसमें से जी? समबाहु त्रिभुज बनता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल हमारा बनता है, जिसके तीनों एंगल भी बराबर होते हैं साठ साठ डिग्री के, और इसके हमारे तीनों साइड भी बराबर होते हैं भाई, ठीक है। चलो जी, आज की क्लास का एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 105 नंबर। हर क्लास में लगभग 15 क्वेश्चन हम करते हुए चलेंगे भाई, ये बताना है। 50 से 90 के बीच में सभी अभाज्य संख्याओं का जोड़ बताना है, क्या होगा। पहली बात तो अभाज्य संख्या मतलब जिसको हम कहते हैं प्राइम नंबर, और प्राइम नंबर हमारे कौन से होते हैं? जो खुद से भाग होते हैं और एक से भाग होते हैं। खुद से भाग होते हैं और एक से भाग होते हैं, वो कौन से नंबर कहलाए जाते हैं? अभाज्य संख्या कहलाई जाती है प्राइम नंबर। किस किस के बीच में है? 50 और 90 के बीच में। तो बताओ 50 के बाद इक्यावन नहीं होगा, बावन नहीं होगा, फिर कौन सा बनता है जी? तिरपन।
चौवन नहीं होता, पचपन नहीं होता, छप्पन भी नहीं आता, सत्तावन भी नहीं आता, अट्ठावन भी नहीं आता, फिर आता है उनसठ। उनसठ के बाद आता है जी इकसठ। तिरबासठ नहीं होगा, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ भी नहीं होगा, छियासठ भी नहीं होगा, फिर आता है सड़सठ। फिर अड़सठ भी नहीं होता, उनहत्तर भी नहीं होता, सत्तर भी नहीं होता, फिर आता है इकहत्तर। इकहत्तर के बाद आता है जी तिहत्तर। तिहत्तर के बाद कौन सा बनता है जी? सेवेंटी नाइन बनता है। फिर कौन सा बनता है? नब्बे तक ही बताना है ना। इक्यासी के बाद आता है, इक्यासी तो होता है नहीं, तिरासी बनता है। तिरासी के बाद चौरासी, पिचासी, छियासी, सतासी भी आता है, अट्ठासी भी आता है, एट्टी नाइन होता है। ठीक है, कोई रह गया क्या बीच में? देखो पचास के बाद इक्यावन आता है, बावन आता है, तिरपन किसी के पढ़े में नहीं आता, चौवन भी आता है, पचपन भी आता है, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन सारे आते हैं, उनसठ नहीं आता, साठ आता है, इकसठ नहीं आता, बासठ सब दो के पाड़े में आता है, तिरसठ तीन के पाड़े में आता है, चौंसठ फिर दो के आएगा, पैंसठ पाँच के आएगा, छियासठ होगा, सड़सठ नहीं आता किसी के, अड़सठ भी आता है, उनहत्तर भी तीन के पाड़े में आता है, सत्तर हो गया, फिर आएगा इकहत्तर हमारा, इकहत्तर के बाद बहत्तर नहीं तिहत्तर आता है, तिहत्तर के बाद चौहत्तर, पिचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर सारे आते हैं, सेवेंटी नाइन होगा। सेवेंटी नाइन के बाद अस्सी आता है, इक्यासी भी आता है तीन के पाड़े में, बयासी भी आता है दो के पाड़े में, तिरासी किसी के पाड़े में नहीं आता, चौरासी भी आता है, पिचासी भी आता है, छियासी, सतासी, अट्ठासी भी आते हैं, एट्टी नाइन, इनका जोड़। अब देखो अभाज्य संख्याओं का कोई भी फॉर्मूला नहीं होता, इनको सिंपल जोड़ना ही पड़ता है भाई, और लगभग आप अंदाज़ा लगा सकते हो अभी। देखो तीन और नौ बारह और एक तेरह, तेरह और सात बीस और एक इक्कीस और तीन चौबीस और नौ तैंतीस और तीन छत्तीस और नौ पैंतालीस, हासिल कितनी जाएगी जी? चार, चार और पाँच नौ, नौ और पाँच चौदह, चौदह और छः बीस और छः छब्बीस और सात तैंतीस और सात चालीस और सात सैंतालीस, सैंतालीस और सोलह कितना बनता है जी? तिरसठ। तो इन सबको जोड़ेंगे तो कितना बनेगा जी? छः सौ पैंतीस। ठीक है, प्राइम नंबर का अभाज्य संख्या का कोई फॉर्मूला नहीं बनता भाई। ठीक है, तो आज की क्लास कैसी रही सभी बच्चे कमेंट जरूर कर देना भाई। ठीक है ना, और आपकी कोई स्पेशल डिमांड है कि इस टॉपिक के ऊपर जैसी भी चीज़ें होंगी सभी के ऊपर वीडियो हमारी बनती हुई चलेंगी। अगर कोई नया बच्चा है तो चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलना भाई। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।